हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। हम डिस्कस कर रहे थे नर्वस सिस्टम रिलेटेड abnormalities, उसी पार्ट को कंटिन्यू करते हुए इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सीजर्स के बारे में कि सीजर्स क्या होती है, कितने इसके टाइप्स होते हैं, साथ ही जो भी सीजर से रिलेटेड टर्मिनोलॉजीज होती है, एपिलेप्सी क्या होती है, then seizure और एपिलेप्सी में क्या डिफरेंस होता है, फिट क्या होता है, इक्टेरस क्या होता है, साथ ही कन्वर्जन और फीजर में सीजर में क्या डिफरेंस होता है। तो वो ओवरऑल जितनी भी टर्मिनोलॉजीज होती है हमारे सीजर से रिलेटेड, वो हम इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल में। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सीजर्स के बारे में। अगर हम ओवरऑल सीजर की बात करें तो सीजर क्या है? सीजर एक हमारा नर्वस सिस्टम का फंक्शनल डिसऑर्डर है, फिजियोलॉजी से रिलेटेड डिसऑर्डर है। और जो हमारे नर्वस सिस्टम का फंक्शन होता है, फंक्शन क्या होता है कि वो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी प्रोड्यूस करते हैं, नर्व इंपल्स जनरेट करते हैं हमारे न्यूरॉन्स। तो वो एक नॉर्मल रिदम में चलता है in case of normal condition. अगर वही जो नॉर्मल कंडीशन है वो समटाइम नॉर्मल हो जाती है, जो कि इसके कोज बनते हैं वो हम डिस्कस करेंगे क्या क्या कोज होते हैं सीजर्स के। तो उनकी वजह से जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है या जो उनका डिस्चार्ज होता है इलेक्ट्रिकल इंपल्स का, या हम बात करें कि जो न्यूरॉन्स के जो फायरिंग होती है, सिंपल में हम बात करें कि जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स होते हैं वो अबनॉर्मल तरीके से अनकंट्रोल्ड वे में होना स्टार्ट हो जाते हैं किसी भी डिजीज़ कंडीशंस की वजह से। तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते थे? सीजर। तो सीजर हम किसे बोलते हैं? It is a sudden, एक फास्टली तरीके से होता है, sudden abnormal, sudden abnormal and proximal uncontrolled electrical discharge. एक अबनॉर्मल तरीके से एक प्रोक्सिमल वे में और सडनली इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज होने लगता है, उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? सीजर बोलते हैं। Of the nervous nervous sorry of the neuron in brain that changes in sensation. अब उनकी वजह से क्या होता है, वो करेक्टर यहाँ पे मेंशन कर रखे, that changes in sensation, behaviour, movements and perception and साथ ही in level of the consciousness. Consciousness का हमारा जो लेवल होता है वो भी सीजर्स में चेंज हो जाता है। समटाइम पेशेंट कंप्लीटली अनकॉन्शियस हो जाता है, अनअवेयर हो जाता है अपने सराउंडिंग्स के प्रति, अपने सिचुएशन के प्रति। तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? सीजर बोलते हैं। तो सीजर सिंपल वे में आपको याद रखना, जब हमारे न्यूरॉन्स होते हैं, हमारे नर्व होती है, वो अबनॉर्मल तरीके से अनकंट्रोल्ड वे में इलेक्ट्रिकल इंपल्स डिस्चार्ज करने लगती है, या हम बोले कि इलेक्ट्रिक इंपल्स को फायर करने लगती है अबनॉर्मल वे में, उसे हम क्या बोल देते हैं? सीजर्स बोल देते हैं। तो उसकी वजह से पर्सन का बिहेवियर चेंज हो जाता है, उसकी जो सेंसेशन होता है, उसके जो परसेप्शन होता है, और परसेप्शन में या सेंसेशन में स्पेशल बात करें तो जो हमारे विजुअल सेंसेशन है, हमारे जो स्मेल वाला सेंसेशन होता है जिसे हम ऑलफैक्ट्री सेंसेशन बोलते हैं, तो वो पूरी तरीके से चेंज हो जाते हैं। तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? सीजर बोलते हैं। तो ये आपको याद रखना। सेकंड टर्मिनोलॉजी है, सेकंड टर्मिनोलॉजी डिस्कस करने से पहले सीजर्स के अगर टाइप्स की हम बात करें तो सीजर के मोस्टली सीजर को टू टाइप से क्लासीफाई किया। अगर क्लासीफाई कर रखा तो कोई ना कोई रीज़न होता है कि क्यों इसको टू टाइप में क्लासीफाई कर रखा। तो वो क्लासिफिकेशन के पीछे रीज़न है कि अगर ब्रेन का, हमारे नर्वस सिस्टम का पर्टिकुलर कोई पार्ट इन्वॉल्व हो रहा है कि एक ही ग्रुप ऑफ न्यूरॉन से मिलके नर्व इम्पल्स अबनॉर्मल तरीके से प्रोड्यूस कर रही है या कंप्लीट ओवरऑल नर्व नर्वस सिस्टम हमारा उसमें पार्टिसिपेट कर रहा है या बहुत सारे न्यूरॉन्स उसमें पार्टिसिपेट कर रही है, तो उस आधार पे इसको क्लासीफाई किया हुआ। तो फर्स्ट वन है फोकल, जिसे हम लोकल नाम से भी जानते हैं और समटाइम इसे हम पार्शियल सीजर भी बोलते हैं। पार्शियल सीजर बोलने के बीच रीजन होता है कि जो हमारा नर्वस सिस्टम का एक पार्शियल थोड़ा सा पार्ट ही इसमें इन्वॉल्व होता है, इसलिए इसे पार्शियल सीजर भी बोलते हैं किसे, फोकल या लोकल सीजर को। तो इसमें पर्टिकुलर रीजन होता है हमारे सेरेब्रम का, हमारे हेमिस्फीयर का, या हम बात करें पर्टिकुलर न्यूरॉन्स का ग्रुप होता है, वो ही अबनॉर्मल तरीके से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जनरेट करने लगता है। तो उस कंडीशन में हम क्या बोलते हैं, फोकल, लोकल या पार्शियल सीजर। सीजर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अब नॉर्मल तरीके से कर रहा है, लेकिन एक कोई पर्टिकुलर पार्ट ही कर रहा है, इसलिए हम उसे लोकल या फोकल या पार्शियल सीजर बोल देंगे। और सेकंड वन हमारे सामने generalised seizure. Generalised seizure means क्या कि हमारे नर्वस सिस्टम का, हम बात करें पर्टिकुलर सेरेब्रम का या हमारे जो हेमिस्फीयर है वो बायलेटरली या ओवरऑल जो भी हमारा ब्रेन है वो कम्प्लीटली पार्टिसिपेट करता है कि इसमें अब नॉर्मल तरीके से, प्रॉक्सिमल तरीके से और अनकंट्रोल्ड इलेक्ट्रिकल इम्पल्स प्रोड्यूस करने में, तो उसे हम क्या बोलते थे, जनरलाइज्ड सीजर। तो सीजर को मोस्टली टू टाइप में क्लासीफाई किया। फर्स्ट वन हो गया फोकल, लोकल या पार्शियल सीजर, सेकंड वन हो गया हमारा जनरलाइज सीजर, और वो इसके पार्ट इन्वॉल्वमेंट के आधार पर इसको अलग अलग टाइप से क्लासीफाई किया, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे अभी। तो फर्स्ट वन हो गया हमारा सीजर, देन उसके जो टू टाइप्स है मेन वो डिस्कस कर लिया। Now second terminology हमारे सामने एपिलेप्सी। तो एपिलेप्सी क्या होता है, देखो बहुत सारी बुक्स में सीजर और एपिलेप्सी को एक ही वे में दिखा हुआ दिखाया हुआ है। तो वैसे हम ओवरऑल अगर जनरली बात करें तो दोनों अबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल इम्पल्स ही होते हैं, बट सीजर और एपिलेप्सी में जो माइनर या हम बात करें कि मेजर डिफरेंस क्या होता है, तो मेजर डिफरेंस ये होता है कि जब सीजर तो एक पर्टिकुलर वन एपिसोड होता और वही फ्रिक्वेंटली एपिसोड रिपीट होता रहे, बार बार सीजर्स का एपिसोड आता रहे, तो उसको हम क्या बोल देंगे, उस कंडीशन को हम क्या बोल देंगे, एपिलेप्सी। तो डेफिनेशन में क्या मेंशन कर रखा, it is a recurrent, it is a क्या लिखा हुआ है, रिकरेंट और chronic episodes of the seizure. Recurrent मतलब बार बार हो रहा है और क्रोनिक लंबे टाइम तक, मैंने बताया था क्रोनिक और एक्यूट वर्ड, तो क्रोनिक लंबे टाइम तक एपिसोड्स आ रहे हैं किसके, सीजर्स के, उसे हम क्या बोल देंगे, एपिलेप्सी। तो सीजर और एपिलेप्सी में आपको डिफरेंस याद रखना है कि सीजर पर्टिकुलर एक एपिसोड होता है और epilepsy frequent episode of the seizure is called epilepsy. तो एपिलेप्सी और सीजर में आपको मेजर डिफरेंस याद रखना है। नेक्स्ट है हमारे सामने स्टेटस एपिलेप्टिकस। स्टेटस एपिलेप्टिक्स क्या है कि एपिलेप्सी का ही पार्ट, लेकिन स्टेटस है। स्टेटस मीन्स कि वो कंटिन्यूस बना हुआ फॉर अ फ्यू मिनट्स है। वो कितने मिनट्स है मैंने यहाँ पे मेंशन करे, फॉर अ फाइव मिनट्स और more than five minutes is called status epilepticus. तो seizure that last longer, that last longer, longer than, या हम बात करें more than five minute and having more than one episode of seizure, एक से ज़्यादा एपिसोड हो रहा है, that mean epilepsy हो रही है, और कितने टाइम से ज़्यादा, फॉर फाइव मिनट से ज़्यादा हो रही है विदाउट, विदाउट रीगेनिंग कॉन्शियसनेस। उस टाइम दौरान जो भी पीरियड्स है फाइव मिनट्स का या मोर देन फाइव मिनट्स का, तो उस टाइम दौरान के दौरान में पेशेंट कॉन्शियस नहीं हो रहा, मतलब रीगेन नहीं कर पा रहा, कॉन्शियस अनकॉन्शियस ही है और कॉन्टिन्यूस उस पेशेंट को Seizure के एपिसोड्स आ रहे हैं for more than five minutes, is called status epilepticus, जो कि एक डेंजरस सिचुएशन होता है, सीवियर कंडीशन होती है। इसमें immediate immediately medical emergency treatment की ज़रूरत पड़ती है। ये एक मेडिकल इमरजेंसी है, डिस्कस करेंगे हम बाद में। अभी जस्ट टर्मिनोलॉजी याद रखना है कि Seizure क्या होता है, एपिलेप्सी क्या होता है, then status epilepticus क्या होता है। नेक्स्ट है इसके टाइप से रिगार्डिंग, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि Seizure को हम मोस्टली टू टाइप में क्लासीफाई करते हैं। फर्स्ट वन फोकल हो गया, लोकल हो गया, पार्शियल, एंड सेकंड वन हो गया हमारा जनरलाइज्ड Seizure। तो अगर हम फोकल Seizure की बात करें तो वो क्या है, डिस्कस कर लेते हैं एक बार। When one particular region of the cerebrum, particular region of the cerebrum, cortex or hemisphere produce abnormal uncontrolled electrical impulse is called partial seizure, focal seizure और लोकल Seizure। क्या बोल रहा है डेफिनेशन कि एक particular region, particular part, particular area किसका, हमारे सेरेब्रल का या हमारे हेमिस्फीयर का ही अबनॉर्मल तरीके से अनकंट्रोल वे में इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी प्रोड्यूस करने लग जाता है, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, फोकल Seizure या पार्शियल Seizure या लोकल Seizure, तीनों एक ही नाम है, तो वो उसे हम बोल देते हैं किसे, पार्शियल Seizure को या फोकल Seizure को। और फोकल Seizure के फिर टू टाइप्स है, कौन कौन से, एक तो सिंपल फोकल Seizure और एक कॉम्प्लेक्स। अब ये इसके सिम्टम्स के आधार पर टू टाइप्स हमने क्लासीफाई कर दिया। फर्स्ट वन सिंपल, जो सिंपली है, सिंपल वे में हो रहा, पेशेंट के लिए ज़्यादा डेंजरस नहीं है, तो उसे हम सिंपल फोकल Seizure बोलेंगे। और कॉम्प्लेक्स जिसमें थोड़े जो सिम्टम्स है वो थोड़े सीवियर टाइप्स के आ जाते हैं, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, कॉम्प्लेक्स फोकल Seizure। तो वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट वन है हमारा सिंपल फोकल Seizure। क्या होता है, the seizure in which person experience, experience करता है, अनुभव करता है या उसके सिम्टम्स आते हैं कौन कौन से, some unusual unexplainable sensation without losing awareness. ये स्पेशल एक थिंग्स है, वो आपको याद रखना। मतलब एक अबनॉर्मल तरीके से अनयूजुअल, जो नॉर्मली यूजुअल नहीं है या नॉर्मल नहीं है, जिसको पेशेंट एक्सप्लेन नहीं कर पा, बोला है कुछ बेचैनी सा फील हो रहा, कुछ परसेप्शन से रिलेटेड या सेंसेशन से रिलेटेड कुछ अबनॉर्मलिटी पेशेंट को फील हो रही है, बट क्या कंडीशन है कि without losing awareness, awareness patient ने लूज नहीं किया, कॉन्शियस है पेशेंट, कॉन्शियस है बट उसको कुछ ऐसा फील हो रहा है, तो उस कंडीशन में क्या बोल देंगे, सिंपल फोकल Seizure। इसमें आपको याद रखना है कि पेशेंट का जो कॉन्शियस लेवल है वो क्या रहता है, इंटैक्ट रहता है। तो ये आपको याद रखना, कौन सी Seizure में, सिंपल फोकल Seizure में पेशेंट का कॉन्शियसनेस इंटैक्ट रहता है, पेशेंट कॉन्शियस रहता है। सेकेंड है फोकल Seizure का second type, complex partial seizure. The person display strange behaviour, person का जो बिहेवियर है वो पूरी तरीके से स्ट्रेंज टाइप का हो जाएगा। स्ट्रेंज टाइप मतलब कि एक अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर हो जाएगा, कि एक अबनॉर्मल तरीके से बिहेवियर हो रहा है उसका। And and repetitive movements that may be that may be appropriate with that may be unappro हाँ that may not be appropriate with loss of consciousness for a short time. देखो फोकल सीजर का ही टाइप्स है, बट इसमें थोड़े जो सिम्टम्स आएंगे वो थोड़े वर्स टाइप के आ जाए कंपेरेटिवली सिंपल फोकल सीजर। तो वर्स टाइप के सिम्टम्स क्या आ रहे हैं कि पेशेंट का स्ट्रेंज बिहेवियर हो जाता है, उसका बिहेवियर एक अजीबो गरीबो टाइप का हो जाता है, साथ ही रिपीटेटिव मूवमेंट्स करता है अपनी बॉडी पार्ट्स के, समटाइम लिप्स के, आइज़ के, हमारे एक्सट्रीमिटीज होते हैं उनके अबनॉर्मल रिपीटेटिव मूवमेंट्स करता है जो कि नॉर्मल नहीं होते, अप्रोप्रिएट नहीं होते, with loss of consciousness for a short time, for a brief time. क्या है कि शॉर्ट टाइम के लिए पेशेंट यहाँ पे कॉन्शियसनेस लॉस कर रहा है, उसका बिहेवियर चेंज हो गया जो कि स्ट्रेंज टाइप का है और रिपीटेटिव मूवमेंट्स कर रहा है, अबनॉर्मल तरीके से मूवमेंट्स आ रहे हैं, उस कंडीशन को क्या बोल देते हैं, कॉम्प्लेक्स पार्शियल सीजर। ठीक है, ये पार्शियल टाइप का ही सीजर है, इसमें पेशेंट अनकॉन्शियस हो जाता फॉर ए शॉर्ट टाइम और अबनॉर्मल तरीके से बिहेवियर करता, लेकिन है ये पार्शियल टाइप का सीजर, ब्रेन में कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर रीजन में अबनॉर्मलिटी होने की वजह से प्रोड्यूस हुआ, तो ये आपको याद रखना कॉम्प्लेक्स पार्शियल सीजर। तो फोकल सीजर के हमारे टू टाइप्स हो गए। फर्स्ट वन हो गया हमारा सिंपल फोकल सीजर जिसे हम पार्शियल सीजर बोला, sorry simple focal seizure, and second one हो गया हमारा complex focal seizure. Now next है हमारा सेकंड क्लासिफिकेशन जनरलाइज्ड सीजर, जो कि जनरली हमारे ओवरऑल बॉडी पार्ट को कवर करता है इसके सिम्टम्स के अकॉर्डिंग, और साथ ही हमारे जो ब्रेन होता है उसके ओवरऑल बॉडी पार्ट, ब्रेन के कंप्लीट पार्ट को कवर करता है, जिसमें अबनॉर्मल तरीके से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जनरेट होने लगी। तो जनरलाइज्ड सीजर की अगर हम डेफिनेशन की बात करें, जनरल डेफिनेशन क्या होगी इसकी, तो बोथ हेमिस्फीयर या कंप्लीट सेरेब्रम या कंप्लीट ब्रेन और complete brain neuron generate abnormal electrical discharge या abnormal electrical activity is called generalized seizure. क्या मतलब हुआ कि ब्रेन का दोनों हेमिस्फीयर और कंप्लीट ब्रेन के न्यूरॉन्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, किस में इन्वॉल्व हो जाते हैं, अबनॉर्मल इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी प्रोड्यूस करने में, उसे हम क्या बोल देते हैं, जनरलाइज्ड सीजर। अब जनरलाइज्ड सीजर के बहुत सारे क्लासिफिकेशन है, क्लासिफिकेशंस उसकी करेक्टर के आधार पे है कि किस प्रकार का सीजर बन रहा है, या समटाइम हम बोलते थे कि उसके किस प्रकार का सिम्टम्स देखने को मिल रहा है सीजर की वजह से। तो उस आधार पे जनरलाइज्ड सीजर को मेनली सिक्स टाइप में डिवाइड कर रखा है। तो वो कौन कौन से है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जनरलाइज सीजर है उसका सिक्स टाइप, फर्स्ट वन हो गया हमारा टॉनिक क्लोनिक सीजर, जिसमें टोनिसिटी और क्लोनिसिटी से रिलेटेड रहेगा। सेकंड वन हमारा मायोक्लोनिक सीजर है, थर्ड वन हमारा टॉनिक सीजर, फोर्थ वन हमारा clonic seizure and fifth one हमारा एटोनिक सीजर एंड सिक्स्थ वन हमारा एब्सेंस सीजर, जो कि ओवरऑल हमारे किसके टाइप से, जनरलाइज्ड सीजर के टाइप से। तो वन बाय वन हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट वन हो गया हमारा टॉनिक क्लोनिक सीजर। अब ये क्या है, जिसमें टोनिसिटी मसल टोन भी चेंज होगी और क्लोन भी चेंज होगा, तो tonic clonic seizure most common type of generalize seizure. ये एक इंपॉर्टेंट बात होगी इससे रिलेटेड कि जनरलाइज सीजर में भी मोस्ट कॉमनली कौन सी देखने के मिलती है, तो वो होगी हमारी मोस्ट Common type of generalize generalize seizure का मोस्ट कॉमन। अच्छा मैं यहाँ पे बता देता हूँ सीजर में मोस्ट कॉमनली कौन सा हमें देखने को मिलता है। तो मोस्ट कॉमनली अगर फोकल लोकल सीजर या जनरलाइज सीजर में से हम बात करें तो मोस्ट कॉमनली हमें 70 परसेंट केसेज में according to research 70 percentage cases में जनरलाइज सीजर देखने को मिलता है और रिमेनिंग 30 परसेंट केसेज में हमें रिमेनिंग 30 परसेंट केसेज में फोकल और लोकल सीजर देखने को मिलता है। तो ये भी याद रखना। बट अगर जनरलाइज सीजर में बात करें कि इसमें फिर कौन सा मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है तो वो फर्स्ट वन है हमारा टॉनिक क्लोनिक सीजर, जो कि मोस्ट कॉमनली जनरलाइज सीजर में देखने को मिलता है। ये भी आपको याद रखना है। तो क्या होगा हमारा tonic clonic seizure? Tonic clonic seizure most common generalize seizure characterized by losing consciousness. देखो कॉन्शियसनेस लॉस होगा हमारे जनरलाइज टाइप के सीजर में, तो losing consciousness that followed by, अब उसमें क्या क्या सिम्टम्स आते हैं, क्या क्या सिम्टम्स फॉलो करते हैं, तो स्टिफनिंग ऑफ बॉडी, हमारी बॉडी पूरी तरह से स्टिफ हो जाती है, रिजिड हो जाती है, अकड़न आ जाती है, और सबसिक्वेंट जर्किंग ऑफ एक्सट्रीमिटीज़, जो हमारी एक्सट्रीमिटीज़ है उसमें जर्किंग मूवमेंट आता है। जर्किंग मूवमेंट मीन्स क्या कि एक झटके लगने टाइप का मूवमेंट होता है, उसे हम बोलते हैं जर्किंग मूवमेंट। तो पेशेंट की बॉडी स्टिफ भी हो जाती है और जर्किंग मूवमेंट भी आता है, उस टाइप के सीजर को हम क्या बोलते हैं, टॉनिक क्लोनिक सीजर। ये आपको याद रखना, दो सिम्टम स्पेशल याद रखना। First one stiff stiffening of body and second one है jerking movements of the extremities या मसल, स्पेशली एक्सट्रीमिटीज लिखा हुआ है यहाँ पे, तो जर्किंग मूवमेंट स्टेप स्टेफनिंग हो जाती है हमारी बॉडी के, उस सीजर को हम क्या बोलते हैं, टॉनिक क्लोनिक सीजर, जिसमें पेशेंट अनकॉन्शियस भी रहता है। तो ये फर्स्ट वन हो गया हमारा कौन सा, जनरलाइज सीजर का tonic clonic type. Second one है हमारे सामने मायोक्लोनिक सीजर। देखो myo myo word for the muscles. देखो सीजर वैसे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मसल से रिलेटेड होता है, क्योंकि ये हमारे मोस्टली मोटर न्यूरॉन का डिसऑर्डर होता है, हमारे फंक्शनल न्यूरॉन का डिसऑर्डर होता है। तो ये मायोक्लोनिक सीजर क्या होगा, जो हमारे मसल्स में क्लोनिसिटी आ जाएगी, मसल्स में क्लोनिसिटी मीन्स क्या है कि वहाँ पे जर्की मूवमेंट देखने को मिलेगा, तो उसे हम क्या बोल देंगे, मायोक्लोनिक सीजर। सडन हो रहा है, uncontrolled jerking movements of either single और मल्टीपल मसल्स ग्रुप, पर्टिकुलर एक मसल्स का हो रहा है या multiple group of the muscles का जर्किंग मूवमेंट हो रहा है, उसे हम क्या बोल देंगे, मायोक्लोनिक सीजर। देखो ये देखने में आपको जस्ट एक टाइप के ही दिखेंगे जनरलाइज सीजर की इसमें क्या वेरिएशन है, बट अगर आप माइनर तरीके सॉरी मेजर तरीके से देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा सा आपको डिफ्रेंसिएशन देखने को मिलेगा। बाकी ओवरऑल अगर आप बात कर रहे हैं या ओवरऑल आप देख रहे हैं तो वो आपको एक टाइप से ही देखेंगे। तो थोड़ा आप फोकस होकर देखना है कि मायोक्लोनिक सीजर क्या है और टॉनिक क्लोनिक सीजर नेक्स्ट क्या है हमारा, वो देखते हैं हम। तो टॉनिक सीजर क्या है, tonic sudden increase in muscles tone. देखो मसल्स टोनिसिटी से रिलेटेड तो सडनली मसल्स की टोन इंक्रीज हो जाती है इसमें, resulting in stiffening of the stiffening of the body. हमारी बॉडी अचानक से रिजिड हो जाती है, अचानक से uh, हमारी बॉडी की जो टोनिसिटी है, मसल्स की टोनिसिटी है वो बढ़ जाती है, उसकी वजह से सीजर देखने को मिलता है, उसे क्या बोल देते हैं, टोनिक सीजर। तो टोनिक सीजर क्या हो गया, sudden increase in the muscles tone resulting in the stiffening of the body. Next हमारे सामने क्लोनिक सीजर। क्लोनिक सीजर क्या है, It begins with sudden loss of it begins with sudden loss of consciousness. देखो कॉन्शियसनेस यहाँ पे ऑल ओवर ही प्रेजेंट रहेगी, मतलब लॉस रहेगी, नॉट प्रेजेंट रहेगी। Sudden loss of consciousness with sudden loss of muscle tone, with sudden loss of the muscle tone followed by क्या सिम्टम्स आएगा इसमें, jerking, contraction, contraction of the body specially in the extremities. मतलब देखो इसी का पार्ट में अगर टोनिक वाला अलग आ रहा है तो टोनिक, और क्लोनिक वाला अलग आ रहा है तो क्लोनिक। तो टोनिक वाले में क्या सिम्टम्स आता है, टोनिक वाले में तो सिम्टम आता है स्टेफनिंग हो जाती है हमारी बॉडी की, बॉडी रिजिड हो जाती है, उसे हम क्या बोल देते हैं, tonic clonic, sorry tonic seizure. और क्लोनिक सीजर किसे बोल देते हैं, जब हमारे बॉडी के हमारी स्पेशल बात करें एक्सट्रीमिटीज़ का जर्किंग मूवमेंट देखने को मिलता है तो उसे हम क्या क्लोनिक सीजर बोल देते हैं। तो अगर टोनिक क्लोनिक दोनों एक साथ आ रही है तो उसे टोनिक क्लोनिक सीजर में पढ़ लेंगे, दोनों अलग अलग तरीके से आ रही है, अलग अलग वे में आ रही है तो पर्टिकुलर टोनिक सीजर बोल देंगे और पर्टिकुलरली क्लोनिक सीजर बोल देंगे। तो ये भी आपको याद रखना। नेक्स्ट है atonic seizure. Atonic seizure means क्या, देखो वर्ड से समझ में आ रहा है, यहाँ पे टोनिसिटी बढ़ रही है और यहाँ पे ए, ए यानी एब्सेंस, क्या तो हमारी टोन मसल टोन ही एब्सेंट हो गई, मतलब बॉडी फ्लैसिड टाइप की हो जाएगी, बॉडी में कोई मसल टोन प्रेजेंट नहीं रहेगी, तो उसे हम क्या बोलते हैं atonic seizure. It cause, it cause a total loss of muscle tone, total loss of muscle tone बिल्कुल लॉस हो जाएगा, इसलिए इसे एटोनिक बोला है। With the person fall, falling to ground conscious alert to to a brief period. जो कॉन्शियसनेस है वो भी अलर्ट हो जाती है, वो मैंने यहाँ पे स्पेशल लिखा, बट आपको एटोनिक सीजर से रिलेटेड याद रखना है कि इसमें मसल टोन लॉस हो जाती है बिल्कुल, और उसकी वजह से अगर पर्सन स्टैंड बाय पोजीशन पे है तो वो सडनली फॉल डाउन हो जाता है, सडनली गिर जाता है, तो उस कंडीशन में क्या बोल देते हैं एटोनिक सीजर। एटोनिक सीजर की मतलब मसल्स की स्ट्रेंथ अगर मेंटेन नहीं होगी, टोनिसिटी मेंटेन नहीं होगी, तो मसल्स की जैसे ही स्ट्रेंथ, अभी मेरे मसल्स की स्ट्रेंथ ठीक से काम करी तो मैं आपके सामने स्टैंड बाई खड़ा हूँ या कि स्टैंडिंग पोजीशन में हूँ, जैसे ही अगर मसल्स की टोनिसिटी बिगड़ गई तो वहाँ फ्लेसिटी आ जाएगी और मैं गिर जाऊँगा। तो इस प्रकार की सीजर को हम क्या बोल देंगे, एटोनिक सीजर। किसी भी पर्सन में अगर मसल अचानक से लॉस हो गई मसल टोन, तो उसकी वजह से वो क्या हो जाएगा, फॉल डाउन हो जाएगा अगर वो स्टैंडिंग पोजीशन में है। स्पेशल करेक्टर लिखा हुआ है क्योंकि ये डेंजरस टाइप का होता है और इसमें ना हेड इंजरी होने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे फॉलिंग डाउन वाला एक सिम्टम्स लिखा है। वो हम डिटेल से डिस्कस करेंगे जो सीजर से रिलेटेड क्या भी क्या क्या इंटरवेंशन रहता है, किस किस चीज़ों का हमें कंसर्न होना चाहिए in case of outside the hospital और in case of the inside the hospitals, तो वो हम डिटेल से डिस्कस करेंगे क्या क्या कंसर्न हमारे सीजर से रिलेटेड रहते हैं। लेकिन अभी हमारा बेसिक्स वाला पार्ट चल रहा है तो हमें हम टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड ही डिस्कस करें। तो एटोनिक सीजर क्या हो गया, cause it cause a total loss of the muscle tone with the person falling to ground और conscious less alert for a brief period. इसमें भी कॉन्शियस लेस जो हमारा कॉन्शियसनेस होता है वो for for a short time के लिए लॉस हो जाएगा, मतलब पेशेंट अनकॉन्शियस हो जाता है शॉर्ट टाइम के लिए। नेक्स्ट हमारे सामने अब्सेंस सीजर। अब्सेंस सीजर क्या होता है, देखो एब्सेंस सीजर नाम दिया हुआ है, पेशेंट शॉर्टली मतलब अपने आप से एबसेंट हो जाता है, मतलब फॉर ए फ्यू सेकेंड से ज़्यादा लंबे टाइम के लिए नहीं होती है, पाँच से तीस सेकेंड इसका टाइम ड्यूरेशन माना गया है। तो उस टाइम पेशेंट कुछ भी एक्टिविटी कर रहा है तो वो बस वो एक्टिविटी करता ही रह जाएगा, मतलब for for a short time के लिए वो एबसेंट हो जाएगा अपने आप से। उस टाइप की सीजर को हम क्या बोलते हैं, absence seizure. Is consist of brief period, short period के लिए होती है। Unconscious the typical manifestation is brief staring, मतलब पेशेंट क्या करता रहेगा, स्टारिंग करता रहेगा। स्टारिंग मतलब पेशेंट एक ही जगह देखता रहेगा, अगर वो बेटा है कुछ भी काम कर रहा है तो वो उसी जगह देखता रहेगा for a short time. Staring मतलब घूरना, तो उसी जगह से वो स्टारिंग करता रहेगा, घूरता रहेगा। तो एक, एक स्पेशल मैनिफेस्टेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, स्पेल रिजेम्बलिंग लाइक, किस प्रकार दिखेगा वो डे ड्रीमिंग, कि आदमी आंखें खोल के ड्रीम बोलते हैं ना कि day dream, day dream means क्या कि आंखें खुली है और पेशेंट कहीं ना कहीं खोया हुआ, that means क्या वो उसे एब्सेंस सीजर है। तो किस प्रकार से दिखेगा, resembling like day dreaming that lost only few second, कुछ टाइम के लिए ही होता है। तो इसीलिए इसका अदर नाम भी होता है, एक तो डे ड्रीमिंग सीजर भी बोलते हैं किसे, एब्सेंस सीजर को, और दूसरा इसे स्टारिंग सीजर भी बोलते हैं। ये भी आपको याद रखना, स्टारिंग सीजर किसे बोलते हैं, स्टारिंग सीजर हम एब्सेंस सीजर को बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें एक स्पेशल सिम्टम्स देखने को मिलता है, स्टारिंग जो पेशेंट कंटिन्यूसली एक ही जगह घूरता रहता है उस कंडीशन को बोलते हैं स्टारिंग। तो स्टारिंग सीजर भी इसी का नाम होता है, डे ड्रीम सीजर भी इसी का नाम। अच्छा, अटोनिक सीजर को हम ड्रॉप अटैक बोलते हैं, क्योंकि इसमें पेशेंट सडनली ड्रॉप डाउन हो जाता है, इसलिए इसको ड्रॉप अटैक भी बोलते हैं। ये भी आपको याद रखना है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए टर्मिनोलॉजीज होती है, काम में आती है कि ड्रॉप अटैक किस टाइप का होगा, ये दे देंगे, तीन चार ऑप्शन आपको देंगे, तो पता होना चाहिए ड्रॉप अटैक किस टाइप के सीजर को बोलते हैं, डे ड्रीम ड्रीमिंग किस टाइप के सीजर को बोलते हैं, स्टेयरिंग किस टाइप के सीजर को बोलते हैं, और बोलते हैं तो वो क्यों बोलते हैं, उसका रीज़न या उसका रेशनल भी आपके पास होना चाहिए, तभी आप अच्छे से उनको रिमाइंड कर पाएंगे। बाकी ये ओवरऑल हमारे सीजर से रिलेटेड है। बाकी सीजर्स के कोज की अगर हम एक बार बात करें तो जो इन्फेक्शियस डिजीज होती है, स्पेशली हम बात करें एंसेफेलाइटिस होता है, मेनिंजाइटिस होता है, उनकी वजह से देखने को मिलता है। हाइपरटेंशन वाली कंडीशन में वो देखने को मिलता है। ये हमारे ब्रेन ट्यूमर में देखने को मिलता है, हमारे स्ट्रोक वाली कंडीशन में सीजर्स देखने को मिलता है ना। और सीजर की जो एक्टिविटी होती है उसे ई ई जी, ई ई जी एक टेस्ट होता है, डायग्नोस्टिक प्रोसीजर होती है, मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ ई ई जी। देखो ई सी जी और ई ई जी में कंफ्यूज नहीं होना। ई सी जी हमारे हार्ट की एक्टिविटी होती है, जो स्पेशली बात करें इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है, उसे मेजर करने के लिए यूज किया जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। यहाँ पे है ई ई जी, इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राम या इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। तो जो ब्रेन की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी मॉनिटर करने के लिए जो डायग्नोस्टिक प्रोसीजर यूज करते हैं उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रो एक्टिविटी इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफ है ना, वो तो वो आपको याद रखना डायग्नोस्टिक प्रोसीजर। ये डिटेल से डिस्कस करेंगे तो हम एक बार हम देख लेंगे, तो ये आपको याद रखना। तो कोजेज मैंने आपको थोड़ा सुपरफिशियली बता दिया है और डायग्नोस्टिक प्रोसीजर भी इसका मैंने आपको बता दिया। तो ये ओवरऑल हमारा सीजर से रिलेटेड वीडियो। तो अच्छा, सीजर और कन्वर्जन में डिफरेंस बता देता हूँ। कन्वर्जन सीजर को नहीं बोल सकते हैं ना, कन्वर्जेंस मीन्स होता है कि मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन होता है। अब मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन किसी भी वजह से हो सकता है ना, या हो सकता है वहाँ पे कोई इन्फेक्शन हो, या हो सकता है कि मसल्स में कुछ टाइम के लिए ट्रोमा हो गया तो ट्रोमा की वजह से या पोस्ट ट्रोमे की ट्रोमेटिक हमें कन्वर्जन देखने को मिलता है। तो कन्वर्जन वर्ड मीन्स होता है मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन होता। अब सीजर में मसल्स कॉन्ट्रेक्शन देखने को मिलता है, इसलिए सीजर के साथ उसे कोरिलेट करके रह जाता है कि मसल्स कन्वर्जन हो गए। तो मसल्स का कन्वर्जन होना, या हम बात करें पर्टिकुलर कन्वर्जन वर्ड की, तो कन्वर्जन एक सिम्टम्स देखने को मिलता है सीजर्स में, ना कि वो सीजर का ही अदर नेम है ना। तो सीजर और कन्वर्जन में आपको डिफ्रेंसिएशन याद रखना कि सीजर एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रिकल अबनॉर्मलिटी है हमारे ब्रेन की, जबकि कन्वर्जन मसल्स का कॉन्ट्रेक्शन होता है अबनॉर्मल टाइप का। तो सीजर्स की वजह से कन्वर्जन हो सकता है, ये हम मान सकते हैं, लेकिन सीजर को हम कन्वर्जन नहीं बोल सकते, ये आपको याद रखना है। तो ये हमारा सीजर से रिलेटेड ओवरऑल वीडियो था। इसमें किसी प्रकार का आपको डाउट्स है तो कमेंट करके हम बता सकते हैं। बाकी बने रहिए यूट्यूब चैनल में, और जिनका भी बेस क्लियर नहीं है या आपको लगता है किसी नीडी वन को ज़रूरत है तो उसको शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। बाकी थैंक यू.